Welcome to Fantasy Council match number बावन। दो ऐसी टीमें जो अभी रिसेंटली खेल के आई थी। एक ऐसा मैच खेल के आई थी जिसमें आपने देखी कि एक बंदे की इकतीस गेंद में पचास रन थे, फिर इकतालीस गेंद में सौ रन हो गए। मैं बात कर रहा हूं आरसीबी के Will Jacks की, और दूसरी तरफ रहने वाली है शुभमन गिल की लड़खड़ाती हुई गुजरात टाइटंस। गुजरात जिनका सफर बड़ा अच्छे से शुरू हुआ था, लेकिन उसके बाद ये टीम दबती चली गई, दबती इन द सेंस कि ये हारती चली गई, और अभी भी टूर्नामेंट में अलाइव तो है अगर हम मैथमेटिकली बात करें, लेकिन टीम वाइज ये टीम लगभग बाहर होने की कगार पे जल्द ही आने वाली है। आज का मुकाबला खेला जाएगा चिन्ना स्वामी स्टेडियम पर, बेंगलुरु का एक छोटा सा मैदान जिसकी रहती है एक पाटा सा विकेट जिस पे बरसते हैं सिर्फ और सिर्फ रन्स। और जब बरसने की बात होती है तो पैसों की बरसात हो रही है Fantasy Counsel यूजर्स पे। Fantasy Counsel की predictions और टीम से चल रही है लगातार पैसों की बारिश, एक ऐसी बरसात जिसमें हम आप सब भीगना चाहते हैं, और उस बरसात मैं कहूंगा तूफान लाया हुआ है, मतलब बरसात के साथ तूफान भी है कि पैसे तो आ ही रहे हैं, फैंटेसी से ट्रेडिंग से भी हवाएं आ रही हैं तेज तेज एकदम, तो तूफान और बारिश दोनों हो रखी है। आज भी मैच में कुछ मेरा यही इरादा है कि सारे मिलके इतना पैसा कमाएं किसी ने सोची ना होगी। तो आज के मैच में क्या होगा सब कुछ आपसे शेयर करने वाला हूं, बस वीडियो को लाइक कर देना और जो चैनल पे पहली बार आए हैं सब्सक्राइब कर देना। दोनों टीम के एक बार पॉइंट्स देख लेते हैं और एक बार नजर मारते हैं किस टीम के लिए ये मैच ज्यादा महत्व रखता है। आप देखिए गुजरात टाइटंस 10 में से 4 जीती हुई है, वही रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर 10 में से 3 जीती हुई है। अब यहां पे जीटी के लिए ये है डू और डाई मैच, करो या मरो। अगर आज गुजरात टाइटंस हार जाती है तो समझ लीजिए टूर्नामेंट से क्लियरली बाहर, बाहर एकदम बाहर हो जाएगी। और आरसीबी रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर 6 पॉइंट है। अब ये वो बदतमीज टीम है जो सामने वालों को बस तोड़ेगी फोड़ेगी। आप देख लेना, अब तक का सबसे बेस्ट लाइनअप आरसीबी ने पिछले मैच में खिलाया था, जो मैं पहले दिन से डिमांड कर रहा था, पहले दिन से, पर कोई नहीं दे रहा है, दुरुस्त है, कम से कम फैंस के लिए कुछ तो लेके आए। तो आज के मैच में मजा आने वाला है, गुजरात अपना 100% झोंकने वाला है इस मैच में, तो देखने वाली बात होगी किस तरीके से गुजरात इस मैच को खेलती है, मजा आएगा। और खेलने से पहले थोड़ा हम खेल लेते हैं, क्योंकि सुबह 7 बजे अगर वीडियो आ जाए, देखो इंडियन टाइम के according, Indian standard time video आती है 7 AM, Dubai के हिसाब से वीडियो आती है 5:30 AM। तो दुबई में अगर कोई रह रहा है मेरे साथ तो 5:30 बजे सुबह वीडियो आ जाती है, और इंडियन अकॉर्डिंग 7 बजे। तो सुबह 7 बजे जैसे ही वीडियो आती है, अगर आप आ जाते हैं 10 लकी विनर्स में, टॉप 10 लाइक एंड कमेंट्स में, तो आपको मिलता है 300 रुपए का पेटीएम कैश। और अगर आप आ जाते हैं बेस्ट कमेंट में 10 लकी विनर्स, तो उन्हें मिलता है 1000 रुपए का पेटीएम कैश। और एक सवाल का जवाब देके सिर्फ एक सवाल का जवाब देके आपके घर में आ सकते हैं तैंतीस हजार तीन सौ तैंतीस रुपए। ये तीन लकी विनर्स होते हैं जो ये धनराशि जीतते हैं। कुछ मैचेस के बाद मैं ये प्राइस मनी बढ़ा दूंगा, ठीक है। तो तैयार हो? वीडियो को लाइक कर चुके हो? नहीं किया तो अभी के अभी कर देना। और साथ ही साथ जितने भी नए लोग आए हैं, मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं, चैनल के साथ जुड़ रहे हैं, वो एक चीज ध्यान रखें, मैं एकदम फ्री में टीम देता हूं टेलीग्राम चैनल पे, किसी से एक रुपया नहीं चार्ज करते, किसी से कुछ नहीं, और personal guidance, daily free give away सब कुछ मिलते हैं टेलीग्राम चैनल पे, जिसका नाम है Fantasy Counsel. कैसे ज्वाइन कर सकते हैं? इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मैंने कमेंट पिन किया हुआ है, साथ ही साथ मैंने डिस्क्रिप्शन में भी लिंक डाला हुआ है। और अभी तक मेरी प्रिडिक्शन से छाती ठोक के कहता हूं, आंखों में आंखें मिला के कहता हूं, सबूतों पे विश्वास रखता हूं और उन सबको बोलता हूं जो कहते हैं कि नहीं यार लगातार इतना कोई नहीं जिता सकता। अगर आप हैं एक पढ़े लिखे इंसान और अगर आप हैं एक समझदार व्यक्ति, तो आप मेरे पुराने वीडियोस उठा के देख सकते हैं। हर क्रिकेट की नॉलेज रखने वाला बंदा या जिसको नॉलेज नहीं भी होगी वो स्कोर कार्ड देख के और मेरी वीडियो देख के समझ जाएगा कि हाँ यहाँ पे बेस्ट प्रिडिक्शन मिलती है। बहुत मुंह पे बोलता हूं, सबके स्ट्रेट फॉरवर्ड होके बोलता हूं। क्लियर हो गई ये बात? जाके देख सकते हैं, सबूत सारे यूट्यूब पे मिल जाएंगे, विनिंग सारी टेलीग्राम पे मिल जाएगी। तो चलो आगे की तरफ चलते हैं, ज्वाइन कर लेना टेलीग्राम चैनल सबके सब। अब हम आते हैं स्टेडियम पे। ये भूल जाओ क्योंकि अभी यहाँ पे दो सौ सतासी भी बन चुके हैं, इससे बड़ी बात क्या ही होगी। टोटल मैचेस 159 हुए जिसमें चेज हुआ है 86 टाइम और डिफेंड हुआ है 71। तो क्लियर है, टॉस जीतिए, आप चेज करने जाइए और मैच को अपने नाम कीजिए। फिर हम आते हैं रिसेंट मैचेस पे। यहाँ पे लेटेस्ट मैच जो हुआ था उसमें आरसीबी के साथ बहुत बुरा हुआ था, लेकिन आरसीबी ने भी अच्छी बैटिंग करी थी बाद में, खासतौर पे डीके पोपा ने। सनराइजर्स हैदराबाद बनाती है दो सौ सतासी रन सिर्फ तीन विकेट के नुकसान पे और दो सौ बासठ रन बनाती है सात विकेट के नुकसान पे आरसीबी। अब आप एक चीज का ध्यान रखिए, दो सौ चालीस गेंदों का खेल हुआ है, एक सौ बीस एक सौ बीस, एक आधी वाइड भी देखोगे तो दो सौ पचास पहुंच जाती है। दो सौ पचास गेंदें होती है जिसमें सिर्फ दस विकेट गिरते हैं। हैरान कर देने वाली बात, परेशान कर देने वाली बात, बॉलर्स का ग्रेवयार्ड बना देने वाली बात। अब आप यहाँ पे एक चीज और नोटिस करिए, सात विकेट पेसर्स लेके जाते हैं और दो विकेट मिलते हैं स्पिनर को, वो भी सेकंड इनिंग्स में। तो ये देख के मैं बोल सकता हूं कि प्रॉपर बैटिंग विकेट आपको देखने के लिए मिलेगी। एलएसजी ने यहां पे एक सौ इक्यासी रन बनाए और डिफेंड कर दिए, आरसीबी हो गई ऑल आउट दो बॉले रहते हुए। फिर से यहाँ पे पंद्रह विकेट गिरते हैं, दस लेके जाते हैं पेसर्स, तीन लेके जाते हैं स्पिनर्स। पंजाब यहाँ, आरसीबी यहाँ पे एक सौ बयासी बनाती है, केकेआर एक सौ छियासी चेस कर देती है और बहुत जल्दी, मतलब 16.5 ओवर्स में आप देखिए 6 विकेट लेके जाते हैं पेसर्स और 2 विकेट लेके जाते हैं स्पिनर। तो क्लियरली चेस को एडवांटेज यहाँ नजर आता है, क्योंकि डिफेंड भी अगर किसी ने किया था तो एलएसजी ने आरसीबी के खिलाफ किया था जब आरसीबी डाउनफॉल में थी। तो अब हम एस्टेब्लिश कर देते हैं इस बात को कि ये एक बैटिंग विकेट है जहां पे फास्टर्स को ज्यादा विकेट मिलती है क्योंकि वो डेथ में बॉलिंग कराते हैं। अब तक का बेस्ट लाइनअप लेके अब ये टीम उतर गई है क्योंकि इनके पास है फैफ डुप्लेसिस और विराट कोहली जैसे ओपनर। फिर आते हैं रजत पाटीदार, विल जैक्स, क्या 100 मारी पिछले मैच में, फिर ग्रीन, फिर मैक्सवेल और फिर आते हैं डीके पोपा। अब आप देखिए ये कितनी स्ट्रांग टीम हो चुकी है। इन्होंने क्या करा, मैं कब से ये बोल रहा हूं तुम्हारी बॉलिंग कमजोर है, बॉलिंग में दम नहीं है, तो फिर अपनी बॉलिंग को कमजोर ही रहने दो, अपनी बैटिंग को इतना स्ट्रांग बना लो कि कुछ भी टारगेट आप सामने सेट करिए उसमें 15-20 रन का इजाफा लाइए ताकि एक बॉलर की लिबर्टी आपको मिल पाए। अब इन्होंने बॉलर कौन खिलाए, स्वप्निल सिंह, सिराज, कर्ण शर्मा और यश दयाल, ये चार बॉलर के साथ इन पे तीन ऑलराउंडर है, एक ग्रीन, एक मैक्सवेल, एक जैक्स। तो ये अब सात बॉलिंग ऑप्शन के साथ उतर सकते हैं। अब चाहें तो महिपाल लोमरोर को ऑस्ट्रेलियन स्ट्रेटेजी के अगर अकॉर्डिंग खेले तो ये बैटिंग में डाल के अपनी बैटिंग को और ज्यादा मजबूत कर सकते हैं। तो ये स्ट्रेटजी मुझे अच्छी लगी थी और अगर ये खेलते अगर शुरू से ऐसे तो टूर्नामेंट में कुछ अलग ही टीम होती, क्योंकि इतने बड़े हिटर्स यहाँ बैठे हैं ना कि किसी भी एक बंदे का बल्ला चलेगा मैच खत्म हो जाएगा। और यही चाहिए होता है टी ट्वेंटी में। टी ट्वेंटी एक दो प्लेयर का गेम होता है, वो एक दो प्लेयर आते हैं, ताबड़तोड़ बल्ला बजाते हैं, खत्म कर देते हैं मैच को। अब आप देखिए सिर्फ पंजाब, हैदराबाद और गुजरात से ही जीते हैं और मुझे लगता है आज भी गुजरात से ही जीत जाएंगे। आरसीबी की तरफ से विराट कोहली, डुप्लेसिस ओपनर, कैसी परफॉर्मेंस, 21, 77, 83, 22, 113, 3, 42, 18, 51, 70 रन पिछले मैच में विराट कोहली के बल्ले से नाबाद। फिर आते डुप्लेसिस पे 35, 3, 8, 19, 44, 61, 62, 7, 25, 24 रन। Will Jacks के बल्ले से शानदार शतक आया गुजरात के ही खिलाफ पिछले मैच में। उससे पहले एक विकेट छह रन, 55 रन, 0 विकेट। आप देखिए इसमें आपने देखा होगा मेरे कैप्टन थे, ये वीडियो भी पड़ी है वर्सेस केकेआर में, जाके देख सकते हो बहुत अच्छे से। रजत पाटीदार शून्य अठारह तीन उनतीस, अब यहां से रेस पकड़ी, पचास नौ बावन पचास पिछले मैच में बैटिंग है, दो बैक टू बैक फिफ्टी आ गई है रजत पाटीदार की। तो ये बैटिंग लाइनअप और ज्यादा स्ट्रांग हो रहा है क्योंकि बैट्समैन अब क्लिक कर रहे हैं। ग्रीन अठारह रन दो विकेट, तीन रन जीरो विकेट, तैंतीस रन जीरो विकेट, नौ रन जीरो विकेट, पांच रन जीरो विकेट, छह रन दो विकेट, सैंतीस रन दो विकेट। पिछले मैच में बहुत मार पड़ी, तीन ओवर में बयालीस रन का है। और अब इनके खेमे में मैक्सवेल की जो वापसी हुई है, पिछले मैच में मैक्सवेल को जो एक विकेट मिला है काफी अच्छा मिला था, बहुत बढ़िया मिला था, मैच को चेंज कर देने वाला विकेट था वो। हम आते हैं लोमरोर पे, सत्रह तैंतीस जीरो उन्नीस चार सात, कार्तिक डी के पूपा अड़तीस, अट्ठाईस, बीस, चार, तिरपन, तिरासी, पच्चीस, ग्यारह, लगातार बल्ला चल रहा है। अगर आज बैटिंग आती है तो आज भी बल्ला चल जाएगा। स्वप्निल सिंह दो विकेट यहाँ, एक विकेट यहाँ। और मजे की बात, हैदराबाद के खिलाफ जब इन्होंने दो विकेट लिए थे, बहुत काम के विकेट थे वो। कर्ण शर्मा एक विकेट, यहाँ पे जीरो विकेट, इधर दो विकेट, और उससे पहले पिछले मैच में भी ये विकेटलेस होके आए हैं। फिर हम आते हैं सिराज पे, जीरो दो जीरो एक एक जीरो एक जीरो एक, पिछले मैच में अच्छा स्पेल डाला। यश दयाल एक विकेट, एक विकेट, एक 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 जीरो दो एक जीरो। यश दयाल सिर्फ पिछले मैच में विकेटलेस गए हैं, उससे पहले लगातार विकेट ले रहे थे। अब हम देख लेते हैं इनके मेन बॉलर्स कौन है। यश दयाल, सिराज, ये आपको पावर प्ले और डेथ में बॉलिंग कराते हुए दिखेंगे। मैक्सवेल मिडल ओवर्स में आ जाएंगे, क्योंकि सामने वाली टीम में जब भी लेफ्ट हैंडर बैटिंग करने आएंगे आपको मैक्सवेल दिख जाएंगे। चौथे बॉलर होते हैं ग्रीन, पांचवे होते हैं कर्ण शर्मा, छठे होते हैं स्वप्निल सिंह, सातवें हो जाते हैं जैक्स। तो बॉलिंग तो है, बॉलिंग काफी अच्छी है और लोमरोर को फिट करके बैटिंग भी इन्होंने काफी ज्यादा अपनी स्ट्रॉन्ग कर ली है। कैसा खेलते हैं इस मैदान पे और कैसा खेलते हैं गुजरात वालों के खिलाफ आरसीबी वाले, नजर मारिए। चार मैच में छियानवे रन, चौबीस की एवरेज मेरे को नजर आ रही है एक हिट पारी फैफ डुप्लेसिस के बल्ले से। इस मैदान पे सोलह मैच छियालीस की एवरेज, पांच सौ सत्तावन रन अभी तक इन्होंने बना दिए हैं। विराट कोहली चार मैच तीन सौ दो रन, पिचासी की एवरेज जब भी जीटी के खिलाफ खेलते हैं, और जीटी के खिलाफ इनका बल्ला सर चढ़ के बोलता है। फिर चाहे शतक ले लो, चाहे पिछले मैच की सत्तर रन की पारी ले लो, चालीस की एवरेज इस मैदान पे रखते हैं। और आरसीबी के प्यारे दुलारे और चिन्ना स्वामी पे आ रहे हैं तो समझ जाइए समुंदर लाल होने वाला है। तीन मैच में बावन रन रजत पाटीदार, चार मैच में उनसठ रन, चौदह की एवरेज से इस मैदान पे। अब सिर्फ एकमात्र मैच खेले हैं Will Jack, इनकी एवरेज पता है कितनी है? जीरो, क्योंकि नॉट आउट थे ना। और इस मैदान पे सात रन जीरो विकेट, मैं मान के चलता हूं Will Jacks फिर से एक आतिशी पारी आपको दिखा सकते हैं। ग्रीन चार मैच छियासठ रन, इस मैदान पे चार मैच पचास रन एक विकेट। आज ये बॉलिंग से कुछ ना कुछ आपको पॉइंट्स देने ही वाले हैं। मैक्सी सेक्सी फॉर्म में आ गया बंदा, चार मैच चौरासी रन दो विकेट। और अब देखना हिट होता जाएगा मैक्सवेल, पूरे टूर्नामेंट में हिट रहेगा। अट्ठारह मैच में चार सौ तिहत्तर रन, उन्नीस की एवरेज, नौ विकेट अपने नाम करे हुए हैं। तो टीम तो अच्छा कर रही है, अब और अच्छा करेगी मुझे लगता है। रिमेनिंग कम से कम सिर्फ एक ही हारेंगे, बाकी सारे जीतते चले जाएंगे। दिनेश कार्तिक चार मैच में चार रन है, गुजरात के खिलाफ कभी चले नहीं है। तैंतीस मैच में चार सौ अस्सी रन और मात्र उन्नीस की एवरेज इस मैदान पे रखते हैं। एक मैच जो खेले कर्ण शर्मा उसमें विकेटलेस गए थे, इस मैदान पे इनके सबसे ज्यादा विकेट हैं, आप देखिए ग्यारह विकेट मायने रखता है, वो भी स्पिनर के लिए चिन्ना स्वामी में। युजवेंद्र चहल को जब से इन्होंने छोड़ा है और खराब हो गई है ये टीम। एक मैच में जीरो विकेट, पिछले मैच में यश दयाल, पांच मैच में चार विकेट इस मैदान पे। स्वप्निल सिंह दो खेले हुए हैं और एक विकेट लेके गए हैं। सिराज के तीन में तीन है और उन्नीस में बाईस है। मुझे लगता है सिराज आज कम से कम दो विकेट ले जा सकते हैं अगर फर्स्ट बॉलिंग करेगी आरसीबी की टीम, मुझे लगता है ऐसा।
आगे की तरफ बढ़ते हैं, चलिए गुजरात टाइटंस की बात करते हैं, जिनका ग्राफ ऐसे डिक्लाइन आया है जिसकी कोई लिमिट ही नहीं। यहाँ पे आपको शुभमन गिल और रिद्धिमान साहा ओपनिंग करते हुए दिखेंगे और फिर आते हैं Sai Sudharsan, the man in form always, the mister consistent of IPL. David Miller, Azmatullah Omarzai को लेके आए, ये मैनेजमेंट भी बहुत खराब कर रहा है। केन विलियमसन जैसे रिलायबल बैट्समैन को आपने बाहर बिठा रखा है, आप नूर अहमद को खिला रहे हैं, एक तरफ से नूर अहमद कुछ कर नहीं रहे हैं, तो आप भी अपनी बैटिंग मजबूत करिए, एक इंडियन स्पिनर को डाल दीजिए, पर करने नाल कंडे को डालिए, बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकता है। राहुल तेवतिया से स्पिन करा लीजिए अगर आपको चाहिए, कर नहीं रहे ना। राशिद खान, मोहित शर्मा अपने लाइफ का सबसे महंगा स्पेल भी डाल चुके हैं ये इस वाले टूर्नामेंट में। नूर अहमद, संदीप वॉरियर और साई किशोर, कंप्लीट टीम है ये गुजरात की, और अच्छी कप्तानी भी नहीं हो रही है गिल की तरफ से, अगर बहुत सच्ची बात आप सुनना चाहते हैं तो। इनके टूर्नामेंट में सिर्फ तीन नहीं चार जीते हैं, पंजाब, आरआर, एसआरएच और एमआई के खिलाफ, और फिर CSK, Punjab, LSG, DC, DC, RCB ये सबसे हार गए हैं। कैसा कर रहे हैं ओपनर्स? रिद्धिमान साहा की तरफ नजर डालिए, फॉर्म नहीं है बिल्कुल भी, उन्नीस, इक्कीस, पच्चीस, ग्यारह, दो रन, तेरह रन, उनतालीस रन, पांच रन। फिर हम आते हैं गिल की तरफ, इकतीस, आठ, छत्तीस, नवासी, उन्नीस, बहत्तर, आठ, पैंतीस, छह, सोलह। कुछ कुछ मैच में बड़े स्कोर हैं, कुछ कुछ मैच में कम स्कोर है। जिस जिसमें बड़े बड़े स्कोर आप देखेंगे उसमें हारे भी है, जैसे पंजाब के अगेंस्ट हार गए थे, तो कुछ मैच इनके खराब भी गए हैं। फिर हम आते हैं साई सुदर्शन, इंपैक्ट प्लेयर, पैंतालीस, सैंतीस, पैंतालीस, तैंतीस, इकतीस, पैंतीस, बारह, इकतीस, पैंसठ, चौरासी, मतलब कोई मैच नहीं है जिसमें मैंने इस बंदे को फ्लॉप होते हुए देखा। अजमतुल्लाह उमरजाई को बस ये खिला रहे हैं, क्यों खिला रहे हैं मुझे भी नहीं पता। सत्रह रन दो विकेट, ग्यारह रन जीरो विकेट, एक, एक, जीरो विकेट, तेरह रन, एक रन जीरो विकेट और पिछले मैच में जीरो विकेट। फिर हम आते हैं डेविड मिलर की तरफ, बारह, इक्कीस, चवालीस, दो, चार, पचपन, पिछले मैच में छब्बीस रन की अच्छी पारी। शाहरुख खान पिछले मैच में प्रमोट करे गए, अट्ठावन रन बनाए और ये देख के वापस शाहरुख खान को शायद ऊपर शिफ्ट कर दिया जाएगा स्पिन अटैक को न्यूट्रलाइज करने के लिए। राहुल तेवतिया बाईस, छह, तेईस, तीस, बाईस, दस, छत्तीस, चार। राहुल तेवतिया पिछले मैच में इनिंग्स को एंड नहीं कर पाए थे और मुझे ऐसा लगता है दस बीस रन शॉर्ट रह गई थी गुजरात टाइटंस की टीम, लेकिन फिर वो Will Jacks ने एक तरफा कर ही दिया था। राशिद खान जीरो, दो, एक, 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 इक्कीस रन जीरो विकेट और पिछले मैच में चार ओवर में इक्यावन रन देके राशिद खान भी आ गए हैं अशोक डिंडा अकेडमी में। साई किशोर जिनका टूर्नामेंट ऊपर नीचे रहा है, कुछ खास नहीं रहा है, अगर आप देखेंगे दो विकेट, एक विकेट, एक, फिर चार विकेट लिए थे पंजाब के खिलाफ, बहुत अच्छा करा था, जीरो इधर और तीन ओवर में तीस रन देके एक विकेट पिछले मैच में। हम आते हैं मोहित शर्मा पे, शुरुआत अच्छी करी, दो विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, उसके बाद गिरना शुरू, जीरो, इक्यावन रन, बत्तीस रन, दो विकेट, चार ओवर में तिहत्तर run, most expensive spell in the history of IPL. और पिछले मैच में इनसे अगर पूरे चार कराए जाते तो शायद ये रिकॉर्ड भी टूट जाता, क्योंकि दो ओवर में इकतालीस दे चुके थे।
बड़ी बड़ी बात। नूर अहमद को क्यों खिला रहे हैं मुझे खुद समझ नहीं पड़ रहा है। दो जीरो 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 दो एक और पिछले मैच में चार ओवर में तरतालीस रन। संदीप वॉरियर से पिछले मैच में सिर्फ एक ओवर कराया, उससे पहले ये तीन विकेट ले गए, उससे पहले जीरो, उससे पहले दो। इनके पास अगर आप देखेंगे ना तो ऑप्शन अच्छे अच्छे हैं, बस साहा से बैटिंग नहीं हो रही तो तुम एक काम करो ना, वेड से ओपन करा लो, तुम्हारे पास कुछ तो एक ऑस्ट्रेलियन अटैकिंग बैट्समैन आएगा, वरना केन विलियमसन को इस टीम में डालो। नूर अहमद को बेमतलब खिला रहे, कसम से बेमतलब खिला रहे हैं। अनलेस ये होती भाई पिचेस हमें समझ आता है, स्पिन का विकेट है तो खिलाओ। गुजरात वालों सच में बता रहा हूं, मैनेजमेंट अच्छा नहीं कर रहा है। शुभमन गिल जब भी आरसीबी के खिलाफ खेलते हैं हल्ला बोल देते हैं, पैंतीस की एवरेज है। इस मैदान पे भी इन्होंने चालीस की एवरेज से एक सौ बारह रन बनाए हैं सिर्फ तीन मैचेस में। रिद्धिमान शाह सिर्फ बीस की एवरेज रखते हैं। कीपिंग ऑप्शन में हमारे पास दो ऑप्शन है, तो हम जाहिर सी बात है ओपनर के साथ जाते हैं, जिस वजह से इनका सिलेक्शन परसेंटेज ज्यादा बढ़ जाता है। आप देखिए दस मैच में बत्तीस के एवरेज दो सौ सत्तावन रन बना चुके हैं इस मैदान पे। दो मैच में एक सौ चार रन साई सुदर्शन, और ये बंदा फ्लॉप होते हुए मैंने रेयरली देखा और मुझे खुशी होती है, मैं नहीं चाहता ये कभी भी फ्लॉप हो, क्योंकि हम बुरा चाहेंगे तो अच्छा नहीं लगेगा ना, यंगस्टर बंदा है अपना। सोलह मैच में सत्ताईस की एवरेज रखते हैं डेविड मिलर आरसीबी के खिलाफ। आपको एक मैच याद होगा जब इन्होंने शतक मार के मैच जिताया था आरसीबी के खिलाफ ही, जब ये पंजाब की तरफ से खेलते थे, तब इनका नाम चालू हुआ किलर मिलर। और आज के मैच में मुझे लगता है किलर मिलर चलने वाले हैं। अजमतुल्लाह उमरजाई एक मैच में जीरो विकेट, इस मैदान पे इनका एक विकेट है। ग्यारह मैच में एक सौ अड़तालीस रन दो विकेट रखते हैं राहुल तेवतिया जी आरसीबी के खिलाफ, और इस मैदान पे चार मैच में अठारह रन एक विकेट। मुझे आज लगता है ये टॉप फोर अच्छे से क्लिक करेगा आज वाले मैच में। आज आपको एक अच्छा मैच देखने के लिए मिलेगा गुजरात की तरफ से भी, लेकिन इस मैच में जो चेज करेगा फिर से उसी टीम को बड़ा एडवांटेज रहने वाला है, पक्की बात। करामाती खान, राशिद खान पंद्रह मैच में पंद्रह विकेट, पांच मैच में पांच, मतलब एक विकेट एवरेज ही लेते हैं। पंद्रह मैचेस में सिर्फ छह विकेट आज तक ले जा पाए हैं मोहित शर्मा, और इस मैदान पे दस मैच खेले हैं सिर्फ नौ विकेट, कभी नहीं चलते आरसीबी के खिलाफ। आज आपको हो सकता है नूर अहमद ना खेलते हुए नजर आए, दो मैच में दो विकेट है, एक मैच में दो विकेट इस मैदान पे है। संदीप वॉरियर जीरो विकेट, साई किशोर दो में एक विकेट। तो बॉलिंग यूनिट इनकी भी कमजोर है अगर मैं राशिद खान को हटा दूं, लेकिन पिछले मैच में तो राशिद खान पे भी बल्ला बजाए। अब हुआ क्या था पिछले मैच में ये बताता हूं, चलो बहुत बुरा हुआ था। दो सौ रन ठोक दिए थे तीन विकेट के नुकसान पे गुजरात टाइटंस ने, और सबने बैटिंग ठीक कर ली थी। सोलह रन और पांच रन पे शाह और गिल आउट हो गए थे। चौरासी रन थे साई सुदर्शन के, शाहरुख खान के थे अट्ठावन रन, छब्बीस रन थे डेविड मिलर के। एक बढ़िया स्कोर इन्होंने खड़ा किया। विकेट लेने वाले बॉलर थे स्वप्निल एक, सिराज एक, मैक्सवेल एक। फिर इधर से जब ये बैटिंग करने आए विराट कोहली सत्तर नाबाद चवालीस गेंद में एक सौ साठ की स्ट्राइक रेट, ये स्ट्राइक रेट वालों के लिए मैं बोलना चाहता हूं। चौबीस रन थे ड्यूप्लेसिस के, बारह गेंद में तीन छक्के जड़े थे इन्होंने, और इकतालीस गेंद में सौ रन मार दी थी विल जैक्स ने। आप देखिए बॉलर में से विकेट मिला था सिर्फ और सिर्फ साई किशोर को एक, वो भी ड्यूप्लेसिस का। उसके बाद ये टीम हो गई ठंडी, कंबल में संभल। और आज भी आपको कुछ ऐसा देखने को मिल सकता है जो भी टीम चेस कर रही होगी उसके फेवर में। सब्सक्राइब किया नहीं किया, क्यों नहीं किया? नहीं किया तो आप कर दीजिए, क्योंकि दुर्घटना से देर भली, अगर आप देर से भी सब्सक्राइब करते हैं थोड़ा सांस लीजिए, लगातार स्टैट्स वगैरह हो गए, अभी जाएंगे मैचअप्स पे कूदेंगे, गिव अवे पे आएंगे, ग्रैंड लीग की players, grand league captain, vice captain, small league team, मेरी विनिंग टीम prediction सब आएंगे, लेकिन सांस ले लो, सांस ले लो, पानी पीना पानी मंगाओ, सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, कमेंट करना शुरू कर दो। बैठा हूं आपके साथ, ऐसा समझ लो मैं आपसे अभी बात कर रहा हूं, क्या कर रहे हो आप, क्या कर रहे हो, आपकी जो ही हवा में क्यों है, तो लाइक करें, कमेंट करें। और अब हम आगे की तरफ चलें, कर दिया ना। देखो सब्सक्राइब करके फायदा क्या होगा ना आपको, सब्सक्राइब करके आपको ये फायदा होगा, सारी टीमें मिलेंगी आईपीएल की, prediction मिलेगी, वर्ल्ड कप आ रहा है उसमें कमाई होगी, ये मिलेगा, ये फायदे का सौदा है एकदम बेहतरीन वाला। चलो अब चलते हैं हम अपने गिव अवे की तरफ, गिव अवे सवाल की तरफ। आज एक बैटिंग विकेट रहने वाली है, तो हम जानते हैं अगर बैटिंग विकेट है तो बॉलर्स के लिए ग्रेवयार्ड रहेगा। तो आज आपको क्या लगता है कौन सा बॉलर है जो आज अच्छा परफॉर्म करके जाएगा और उसका स्पेल क्या रहने वाला है? मुझे ऐसा लगता है कि यार मोहम्मद सिराज हो सकते हैं बेस्ट बॉलर, तो मैं लिखता हूं मोहम्मद सिराज चार ओवर में देंगे 35 रन और कम से कम दो विकेट लेके जाएंगे। ये है मेरा जवाब। आपको क्या लगता है आप कमेंट में जरूर बताना, और जिस तीन लकी विनर्स का जवाब सही होगा वो लेके जाएं। कितने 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 तैंतीस हजार तीन सौ तैंतीस रुपए भैया जी। अब थोड़ा फैन अटेंडेंस टाइम, बिल्कुल अगर आप कर रहे हैं गुजरात को सपोर्ट तो आप बनाइए एक पर्पल हार्ट, जो आपके इमोटिकॉन्स मतलब जो चैट है ना, जब आप कमेंट करने जाएंगे वहां दिल का ऑप्शन मिलेगा, पर्पल रंग भर देना उसमें। और अगर आप हैं आरसीबी वाले, जो मुझे लगता है ज्यादा यही होंगे, तो रेड हार्ट होना चाहिए आपका कमेंट। क्या है आप आरसीबी के सपोर्टर, कमेंट में जरूर बताएं। या आज आप चाहते हैं गुजरात जीते तो पर्पल हार्ट बनाएं, और फिर देखते हैं किसकी फैन फॉलोइंग ज्यादा है। देखो इस मैदान पे और हेड टू हेड में तीन प्लेयर निकलते हैं, गिल, राशिद खान, साई सुदर्शन। ये तीनों प्लेयर ग्रैंड लीग में आने के प्रबल दावेदार होते हैं। जब आरसीबी की बात करते हैं तो विराट का नाम तो आएगा ही आएगा, साथ में ड्यूप्लेसिस और कर्ण शर्मा का नाम आता है। क्यों? आप वेन्यू पे रिकॉर्ड देखिए, छह मैच में ग्यारह विकेट है। तो अगर कर्ण शर्मा ये मैच खेलते हैं, आरसीबी पहले बॉलिंग करती है, अपनी टीम में रख लेना, अच्छा फायदा मिलेगा आपको। अब हम मैचअप्स देख लेते हैं। आरसीबी के बैटर्स, गुजरात के बॉलर्स। फैफ से वो शुरुआत करते हैं, ओपनर फैफ विराट से। मोहित शर्मा की दस गेंदों में चौदह रन, एक बार आउट हुए हैं फैफ। राशिद ने इन्हें तीन बार आउट किया और एक बार इन्हें उमेश ने आउट किया। फैफ डुप्लेसिस का बल्ला बहुत ही कम चलता है, हमेशा मैंने देखा है गुजरात के खिलाफ एक एवरेज परफॉर्मेंस होती है, जैसे पच्चीस तीस, कभी भी बहुत बड़ी परफॉर्मेंस नहीं है। विराट कोहली राशिद के खिलाफ दो बार आउट हुए, अट्ठावन गेंद में सत्तर रन, और उमेश के खिलाफ तीन बार आउट हुए, लेकिन उमेश यादव खेल नहीं रहे हैं। वैसे उमेश के रिकॉर्ड सबके खिलाफ बहुत अच्छे हैं, आप देखिए डीके को भी एक बार आउट किया है, राशिद ने डीके को तीन बार आउट किया और एक बार राशिद ने तेवतिया को, ओ, तेवतिया ने भी डीके को आउट किया। ग्रीन को नूर ने एक बार आउट किया और हो सकता है आज नूर आपको खेलते हुए ना नजर आए इस वाले मैच में।
तो एक ही बैट्समैन डोमिनेट करता हुआ नजर आ रहा है, Virat the run machine Kohli. Shubman Gill जब आते हैं अल्जारी जोसेफ के सामने तो दो विकेट दे चुके हैं, पर अल्जारी खेलेंगे नहीं। कर्ण शर्मा के खिलाफ ये एक बार आउट हो चुके हैं, मैक्सी ने भी इन्हें आउट कर रखा है। केन विलियमसन, लॉकी फर्ग्यूसन नहीं खेलेंगे, अल्जारी नहीं खेलेंगे, तो हम सिराज पे पहुंचते हैं। अड़तीस गेंद में पैंतालीस रन, तीन बार आउट हुए हैं। तीन बार सिराज ने केन विलियमसन को आउट किया, बड़ी बात है। और साहा को भी इन्होंने तीन बार आउट किया है और कर्ण शर्मा ने साहा को एक बार आउट किया है। अब सिराज ने मिलर को भी दो बार आउट किया है और एक बार लॉकी ने आउट किया है। तो सिराज एक ऐसा नाम है जो भर भर के यहाँ पे आए जा रहा है। तो मैं मान लेता हूं मोहम्मद सिराज को आज एक की प्लेयर। तो ग्रैंड लीग जीतना चाहते हो, ग्रैंड लीग में अच्छी रैंक्स लाना चाहते हो, चाहते हो ग्रैंड लीग आपकी हो जाए, तो कुछ की प्लेयर बता देता हूं, फायदा उठा लेना। वापस आ रहे हैं चिन्ना स्वामी के लाडले विराट कोहली अपने मैदान पे खेलने, की प्लेयर है, पक्की बात है, फिर से बल्ला चलता हुआ नजर आ जाएगा। फिर आते हैं ग्लेन मैक्सवेल। ग्लेन मैक्सवेल ने पिछले मैच में तीन ओवर कराए, हाई चांसेस आज भी बॉलिंग कराते हुए दिखेंगे और हाई चांसेस आज ग्लेन मैक्सवेल की बैटिंग आएगी, और अगर बैटिंग आती है तो मैक्सवेल का बल्ला सर चढ़ के बोलेगा, ये मैं उम्मीद करता हूं। फिर आते हैं मोहम्मद सिराज, जैसा कि मैंने आपको बताया इनकी परसेंटेज देखिए सिर्फ बयालीस परसेंट सिलेक्शन है। अब जब बयालीस परसेंट सिलेक्शन है तो मुझे लगता है कम से कम दो विकेट अगर आरसीबी पहले बॉलिंग करेगी तो रख लेना अपनी टीम में बनता है। शुभमन गिल के बल्ले से बहुत टाइम से सूखा है पिछले दो तीन मैचेस से, और आरसीबी के खिलाफ रिकॉर्ड अच्छे हैं, मैदान पे चालीस की एवरेज है, तो मैं मान के चल लेता हूं कि शुभमन गिल आपकी टीम में होने चाहिए, ग्रैंड लीग में आपको बहुत अच्छे पॉइंट्स देके जाएंगे। और फिर आते हैं करामाती खान, पिछहत्तर परसेंट सिलेक्शन है और करामाती खान एक ईगोइस्टिक प्लेयर है जो ईगो पे ले जाते हैं। पिछले मैच में Will Jacks ने इन्हें बहुत मारा था, तो मैं मान के चलता हूं कि इनकी तरफ से आज आपको एक अटैकिंग अप्रोच देखने को मिलने वाली है। कैप्टन वाइस कैप्टन में विराट, जैक्स, मैक्सवेल, ये तीन सबसे बेस्ट हैं, इन्हीं में से कोई एक निकलना चाहिए। और वीसी में शुभमन गिल, मैं शुभमन गिल से ज्यादा उम्मीदें करता हूं। फैफ डुप्लेसिस को वीसी तब ट्राई करें जब पहले बैटिंग कर रही होगी आरसीबी की टीम। आज आप मैक्सवेल को जरूर कैप्टन ट्राई करना जब आरसीबी पहले बैटिंग कर रही होगी, और सीवीसी इन दोनों को रख सकते हैं, मजा आएगा। चलो अब थोड़ी प्रिडिक्शन कर लेते हैं। दोनों ने दो दो मैच जीत लिए हैं, आज डू और डाई मैच है गुजरात के लिए, इसलिए ये मैच देखने में मजा आएगा। मैं फिर भी आरसीबी के साथ जा रहा हूं एज माई विनर टीम। अब कौन से प्लेयर आज चलने वाले हैं? फैफ, विराट, ग्रीन, मैक्सवेल, इनसे मुझे ज्यादा उम्मीदें हैं। बॉलिंग में मुझे मोहम्मद सिराज और कर्ण शर्मा से ज्यादा उम्मीदें हैं आरसीबी की तरफ से, जो ज्यादा पॉइंट्स देंगे। इधर से शुभमन गिल का बल्ला चलेगा, साई सुदर्शन तो है ही कंसिस्टेंट, थोड़ा बहुत मिलर अगर टाइम पे आ जाते हैं चेस करते हुए तो बढ़िया बैटिंग करते हुए दिखेंगे। और बॉलिंग में राशिद खान और साई किशोर, क्योंकि नूर अहमद को हो सकता है आज ये टीम बाहर निकाल दे। तो ये रहती है मेरी आज की predictions. सब्सक्राइब किया नहीं किया तो अब कर दो, कोई बात नहीं है, टाइम अपना है, देखो फिर से टाइम दे रहा हूं। और अब हम चलते हैं MyMaster11 ऐप की तरफ, जहां पे हम बनाने वाले हैं स्मॉल लीग की टीम। एक ऐसा ऐप जहां पे कमीशन और कंपटीशन दोनों बहुत ज्यादा कम है, और जब दोनों बहुत ज्यादा कम होता है तो जाहिर सी बात है क्या होता है, हम लोगों का प्रॉफिट होता है। तो डाउनलोड कीजिए MyMaster11, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में आपको लिंक मिलेगा। डाउनलोड करके खेलना चालू करिए और फिर अपनी कमाई का सिलसिला शुरू करें। आरसीबी और जीटी का मैच खोल लिया। अच्छा, MyMaster11 पे ओपिनियन भी है, आप ओपिनियन दे सकते हैं, उससे आप काफी ज्यादा पैसा कमा सकते हैं। क्रिएट टीम कर लेते हैं। तो शाह को ले रहा हूं मैं कीपर में, बैटिंग में जाहिर सी बात है विराट, फैफ, गिल और साई सुदर्शन आपके हर अपोनेंट पे होगा, टेंशन मत लेना। मैक्सवेल, जैक्स और ग्रीन, ये तीनों ऑलराउंडर भी मैंने रख लिए हैं। अब हमारे पास आठ प्लेयर हो गए हैं। एक राशिद को रख रहा हूं और एक सिराज को रख रहा हूं, और एक एक्स्ट्रा बैट्समैन आप चाहें तो डेविड मिलर को डाल सकते हैं। तो ये हो जाती है मेरी आज की टीम। इसमें कैप्टन सीधे सीधे मेरा कैप्टन आज रहने वाला है विराट कोहली। और वीसी में दो बंदे बताता हूं, या तो गिल या मैक्सवेल, किसी को भी वीसी बनाइए, आपको पॉइंट्स मिलेंगे ही मिलेंगे। अब आपको जिस पे ज्यादा भरोसा है वो आपका वीसी होना चाहिए। बस यही है मेरी आज की predictions, और कुछ नहीं है। टीम में भी कोई चेंज नहीं होगा, तो सेव करके रख लो। अगर कुछ चेंज हो भी तो टेलीग्राम पे बता दूंगा। तो टॉस के बाद हम मिलेंगे टेलीग्राम पे।